आयोध्या में रामलला मंदिर के शिलानियास के लिए प्रधाल मंत्री मोधी 5 अगस्त को आ रहे हैं तो फिर वहीं दूसरी तरफ बकरीद और रक्षबंधन का तेवहार की इसको लेकर के प्रशास्तान पूरी तरह से चौकनना है हमारे संबादाता ने एसीपी संजीब सिनहा से इसको लेकर के खास बाचुई की आगामे तेवहारों को लेकर और साथ यसाथ आपको बता दें कि जो आयोध्या में पांस तारीकों राम मंदिर का निर्माड होना है उसको लेकर के उचर प्रदेश में हाइलर्ट किया गया है ऐसे में हावरसात में बात करने के लिए असीपी मोहलाल गंज ऑन से बात करते हैं कि किस तरह की पूरी ब्यौस्थाएं की गएगर शुरक्षा ब्यौस्था की बात करें कि अनुप जो अनुमन में संख्या है, सोसल डिस्टेंसिंग है, उनको जो सेनिटाइजर मास्क का प्रयोग करकर के जो है मंदीर मस्जिदों में जाना है, उसकी कारवाई है, वो करते हुए, विल्कुल अनुसासित और डिसिप्लीन तरीके से उसको तिवहार को मनाएंगे, इ मेरे द्वारा भी इनको बताया गया है, तो सभी सर्व धर्म के लोगों ने इस बात पर सहमती बनाए कि शासन की मनशा के अनुप ही जो है तिवहार को मना जाएगा, जिस तरह से अध्या में पांस तारी को पीम आ रहे हैं, मोदीजी आ रहे हैं, और निर्मान कारी शुरू मन्दिर का, ऐसे में जो सुरक्षा व्युस्ता को लेकर के अलर्ड किया गया है, पुलिस प्रिशासन को या जितनी भी सुरक्षा एजंसी हैं, ऐसे में यहां पर गर हम बात करें तो किस तरह की व्युस्ता की गई हैं? इस्सार ने बताय कि की सतरे संधी आगामी तयोहार, और साति साथ जिस तरह से अयुद्या में आर्मान के स्स्याइज जो सुरक्षा व्युक्षा व्युस्ता पुलिस परूलिस को तेनाथ भी किया गया है।